बिस्मिल्य रख्मान रहिम असलाम वालेकूम आप सब कैसे हैं क्या हाल है आप लोग का आज मैं आप के लिए लेकर आई जट पट बनने वाली स्वेटिश मिक्रोणी सेलेड इसमें क्याकर यूज करें आप लोग देखें मैंने एक बॉाइल मेक्रोणी लिए 5-6 केले ली है उसको मैंने काट लिया है एक कप किरिम ली है दो टेबलिस्पूर मैंने चीनी दा लिये चंद कदरे वनिलया से लिया है उसको बीट कर लिया है एक कप मैंने सेप ली है उसको काट लिया है गानिश के लिए मैंने अंगोल दिया है किश्मिश ली है और चोकल चिस ली है है आए इसमी को हम मिक्स करते हैं एक बॉल लेंगे उसमें हम अबलीवी मकरोनी दाल देंगे केले शामिल कर देंगे इसमें कट की हुए सेफ दाल देंगे मैंने फ्रूट को ज्यादा बारिक नहीं किया है ओपर से हम किरीम दाल देंगे इसको मिक्स करेंगे हलके हातों से बहुत ज्यादा मिक्स नहीं करना है वरना हमारे केले खराब हो जाएंगे तूट जाएंगे यह देखे हमारी तयार है अब इसको हम सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे यह देखे किती जली तैयार हो गई है हमारी मिक्रोनी सेलेट अब इसको उपर से कारिश करने के लिए हमने जो जो चीज़े रखी है वह दाल देंगे अंगूल लिए थे मैंने इसको बीच से काट लिया है इसके बीच निकाल दिये हैं वह दाल देंगे हम अब अगर और कोई दूसरा फूर्ट भी अच्छा लगता है वह दाल सकते हैं इसमें उपर से चुक्रचित डाल दी है इसमें आप और ड्राइफ पूर्ट भी डाल सकते हैं यह देखें तैयार है हमारी मेकरोनी सेलिट इसको आप ठंडा करके खाएं बहुत अच्छी लगेगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है इसको लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अलाहाफिज ठ्सक्राइब करें बार्प्राइब कर ले लाइबकार साथ एंट हुआएबस झाल झाल